महा विनाश का काउंटडाउन शुरू इस तारीक को हो जाएगा मानव सब्भेता का अंत एक तरफ तो पूरी दुन्या में कोरोना वाइरस का कह है बर्पा हुआ है पूरी दुन्या में खोफ है दूसरी तरफ अंत्रिक्ष से भी एक ऐसी तबाही आ रही है जिससे मानव सब्भेता का पूरी तरह से अंत हो सकता है पूरी दुन्या पर ये खत्रा मंडराने लगा है बड़े बड़े व्यग्यानिकों की नीद उड़ी हुई है और ये तारीक है 39 सप्रे अंत्रिक से एक ऐस्ट्रोएड यानी शुद्र घ्रह धर्ती से टकरा सकता है इस ऐस्ट्रोएड की रफ्तार 31,000 किलोमीटर प्रती घंटा बताई जा रही है व्यग्यानिकों की मताविक ये ऐस्ट्रोएड हिमाले जितना बड़ा बताय जा रहा है नासा ने इस एस्ट्रोएड के धर्ती के बेहत करीब से गुजरने की पुष्टी की है रह ज्यानिकों को आशंका है कि अगर ये एस्ट्रोएड धर्ती से टकराया तो महा विनाश होगा हो सकता है कि दुनिया से पूरी मानव सभ्यता का ही अंत हो जाए तो क्या वाकि ये खबर दुनिया के लिए इस वक्त सबसे बड़ी चिंता बन गई है क्या वाकि दुनिया बचाने के लिए हमारे पास जिर्फ एक महीने का ही वक्त बचा है तो चली आपको बताते हैं इस खबर की पूरी सच्चाई अर्बो साल पहले महा विनाश हुआ था धर्ती से तबाही मचाने वाला एस्ट्रोइड टकराये था एस्ट्रोइड के टकराने से डाइनसोर यूप का अंत हुआ था और 2020 में ऐसा ही डर ऐसा ही खो एक बार फिर से पूरी दुनिया पर मंडराने लगा है बड़े बड़े वेग्यानिकों की नीदुडी है सूपर पावर अमेरिका तक घबराया हुआ है क्योंकि नासा ने भी पुष्टी की है कि ऐसा ही एक विशाल एस्ट्रोइड एक बार फिर से धर्ती के बेहद करीब से गुजरने वाला है दुनिया बदल देने वाली ये तारीख 39 सप्रेल हो सकती है नासा की माने तो फिलहाल चिंता की बात नहीं है लेकिन कई वेग्यानिक इसके बाद भी आशंग का जता रही है कि अगर इसकी टाइमिं में कुछ सेकिंड का भी अंतर हुआ तो ये एस्ट्रोइड धर्ती से टकरा सकता है और तब बहुत मुम्किन है कि इसके बाद डाइनोसोर की तरह पूरी मानव सब्भेता का अंत हो जाए सबसे पहले आपको इस एस्ट्रोइड का नाम बताते है इसे 5276 से 1998 आई-R2 नाम दिया गया है इसकी रफ्तार 19,000 मील प्रतिघंटा है रग्यानिकों को अंदाजा है कि एस्ट्रोइड मांट एवरेस जितना विशाल हो सकता है और धर्ती पर टकराया तो तबाही मत सकती है 6.6 करोड साल पहले जिस एस्ट्रोइड के धर्ती पर टकराने से डाइनसोर खत्म होगे थी उसकी रफ्तार 40,000 मील प्रतिघंटा थी उस वक्त एस्ट्रोइड की टकर इतनी जबर्दस थी कि इससे धर्ती पर जीवन को तीन बार खत्म किया जा सकता था हलांकि 2020 के इस एस्ट्रोइड के बारे में कहा जा रहा है कि इसकी रफ्तार डाइनसोर युग को खत्म करने वाले एस्ट्रोइड की आधी है लेकिन इसी से आप अंदाजा लगाईए कि दुनिया पर अंतरिक से आ रहा ये खत्रा कितना बड़ा है और क्यों वे ज्याने इसको लेका ज़्यादा चिंतित है इधर कोरोना वाइरस भी पूरी दुनिया में अपने पैर पसा रहा है और दूसरी तरफ इस महा विनाश के काउंटडाउन से दुनिया खोफ में है इस वीडियो को जादा से जादा शेयर कीजिए साथ या आपके अपने चैनल हेडलाइन सिंडिया को सब्सक्राइब कीजिए